हलो दोस्तों तो बर्खा जेन व्लोक्स में आपका स्वागत है और आज मैं बनाने वाली हूं नमकिन की सब्जी इसलिए बना रही हूं क्योंकि आज मेरे गर में कोई भी सब्जी नहीं है तो फिर मेरे पास एक ही टमाटर पड़ा हुआ है एक ही प्यास पड़ी थी कुछ हरि अधिया थी तो मैंने को ले लिया है सबजब आने वाली हूंd मैं बना दिती हूं अब इन सब को मैं पीस लूँगी इन सब को मैं एक जार में डाल के पीस लूँगी पहले बेस्ट बना लिए थी कुरमा और को में थोड़ा सा टेल डालोंगी कि मैंने सर्सों का तल डाला है। मैं में MP3 ऐूस कर देखी यूद्ट करती है और परscale मां दीज़े सर्सों का तील नहीं है घर में uh तु मैं कोई और तमी यूज कर देह हैं झालेटी हूं, और हींग, हींग से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, यह थोड़ा सा वे तेल गरम हो जाए, तब तब मैं जीरा और हींग निकाल लेती हूँ, यह हींग है, मैं थोड़ी से इसमें हींग डाल रही हूँ, अब मैं इसमें डालेंगी जीरा, यह जीरा मैं डाल देते हूँ, जीरे को डालने के बाद जैसे ही जीरा भून जायेगा हलका सा, पेस्ट पीज़ा तामाटर हरिमेच और लैसन का वह पेस्ट में डाल दूगी पेस्ट में डाल दिया है अब हम क्या करेंगे जारने भी थोड़ा सा वह लगा होता है पेस्ट तो मैं इसमें थोड़ा सा पाने और डाल के इसमे डाल देगी यह देखे गाइस अगर हमारे घर में कोई भी सब्ची ना हो तो अगर कोई थोड़ा बहुती पड़ा हो तो नमकिन नमकिन भी हो तो आप उसकी भी इस तरीके से इंस्टेंग सब्ची बना सकते हैं जिसे घर में कोई भूका भी नहीं रहेगा अगर हम नहीं खरीद पारे हैं अम एना ओल्डी इसमें चार हरी में डाल दी है तो लाल मिर्च मैस में थोड़ी सी भी टालूंगी मैं एक चमच हरा धनिया डाल रही हूं नमक स्वाज के अनुसा डाल दें और थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे हल्दी अब मैं इसको मिला रहूंगे इसको अच्छे से मिला लें हम इसको ढखके रखते हुँ पांशमेंट के लिए ताकि थोड़ा सा यह पक जाये हम इसको ढख देते हैं और पांशुन बाद फिर इसको देखते हैं तो दोस्तों पांशनत होगा मैं इसको हटा के देखती हूं सब्जी का क्या हाला है हमारी यह देखिए भड़िया लग रही है यह अब कुछ नहीं करना है इसमें हम नमकिन डाल देते हैं जो हम ने बारिक सेव ले रखते हैं आल Means में इसमें डाल देते और वन को चला दो है भड़िया की मिक्स कर देते हैं यह जो नमकिनेों की इसमझी हरोती है श्यों के थोड़ मुले दुक्स घड़ी स्थी काफ़ीा आदिए नमकिन की सब्जी और राजिस्थान में तो यह बहुत इमत्व फेमस है नमकिन की सब्जी अब इसको और अच्छा फ्लेवर देने के लिए हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया काटके यह मैंने हरा धनिया काट लिया है यह मडाल देते हैं इससे ताइना और अच्छा फ्लेवर आजाएगा यह मैंने हरा देने रादिया मिस्स कर लेता है अब यह हम किसी बर्टान में निकाल लेंगे आप बताएं दोस्तों आपको यह मेरी अगर घर में कोई भी सब्जी ना हो तो जो भी कुछ हमारी घर में है कोई भी सब्जी बना सकते हैं अपकी घर में जिसको भी सर्व करेंगी वह उगलिया चाटते रह जाएगा अगर आपको मेरी रेसीपी पसंद आही है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और और आपको ऐसी वीडियो आपके साब ने लेकर आउंगी थैंक्यू बाई